नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने चैनल TEACHING CLASSES में। स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम QUADRATIC SURDS का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि दोस्तों मैंने निर्मल के जो टेस्ट पेपर आते हैं, विजय का टेस्ट पेपर आता है, फिर दोस्तों मार्टिन महतो का जो टेस्ट पेपर आता है, इन सब काफ़ी सारे मैंने टेस्ट पेपर में से जो भी और जो सजेशन था सजेशन में से भी मैंने जितने भी QUADRATIC SURDS के जितने भी क्वेश्चन हैं जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, वो सब क्वेश्चन को मैंने आज पिन आउट किया है। वो सब क्वेश्चन को मैंने पिक आउट करके आज मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आने वाला हूँ, जो कि काफ़ी फ्रेश वीडियो होने वाला है QUADRATIC SURDS के ऊपर। अगर आप लोगों से अगर आप लोग अपने चैप्टर को यदि आप सॉल्व किए हैं उसके बाद यदि आप ये वीडियो देखते हैं तो आपका मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि आपका एग्जाम में QUADRATIC SURDS का कोई भी जो सम्स आपको नहीं छूटने वाला है, ठीक है ना। आप सारे सम्स को QUADRATIC SURDS के सम्स को आप अटैम्प्ट जरूर कर लीजिएगा यदि आप ये वीडियो को देख लेते हैं तो, ठीक है। क्योंकि अगर आप अपने बुक को यदि आप एक्सरसाइज को अभी सॉल्व करके आए हैं तो ही आप इस वीडियो को देखिए। अगर आप नहीं देख रहे हैं अपने बुक एक्सरसाइज बिना बिना एक्सरसाइज को सॉल्व किया आप ये वीडियो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। अगर आपको एक्सरसाइज का सोल्यूशन देखना है तो उसका भी सोल्यूशन हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप वहाँ से देख सकते हैं। उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक्सरसाइज 9.1, 9.2, 9.3 हमने सारे एक्सरसाइज को हमने क्लियर किया है, सारे एक एक सम्स को हमने यहाँ पर किया है, तो आप वो सब वीडियो भी देख सकते हैं। चलिए अभी आज का वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि वीडियो के सारे से नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
सो स्टूडेंट, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, सरल करें three root seven upon root five plus root two minus five root five upon root two plus root seven plus two root two upon root seven plus root five. Okay, आप लोगों में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ने ऐसा सवाल जो कि सॉल्व किया होगा, अगर वो QUADRATIC SURDS का यदि वो अपना चैप्टर सॉल्व किए हैं बुक का, तो उन लोगों ने ऐसा सम जरूर सॉल्व किया होगा, ठीक है। चलिए इसको हम सॉल्व करके दिखाते हैं आपको किस तरह इसका सॉल्यूशन होगा। तो पहले आपको हम बताएं दोस्तों, ये जो है ये आपका फर्स्ट पार्ट है, ये क्या है, ये आपका फर्स्ट पार्ट है, ओके, ये आपका फर्स्ट पार्ट है। उसी तरह ये आपका सेकंड पार्ट है, उसी तरह फिर ये आपका थर्ड पार्ट है, ओके। अभी देखिए, अभी हमने इसे first part, second part, third part में क्यों डिवाइड किया, ये हमने इसलिए डिवाइड किया है ताकि इसको हम इजीली सॉल्व कर पाए, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे इसको first part, okay. First part मैंने क्या, फर्स्ट पार्ट है मेरा three root seven upon root five plus root two, okay, ये हमारा फर्स्ट पार्ट। अब इसको हम क्या करेंगे, देखिए नीचे में यहाँ पर रूट दिया है। अब जो QUADRATIC SURDS का, QUADRATIC SURDS का मतलब क्या होता है, नीचे में जो रूट है उसको हम लोग रेशनलाइज करते हैं, ठीक है ना। मतलब कि रेशनलाइज का मतलब है कि नीचे में जो रूट है ना, इस रूट को हमको हटाना रहता है, ठीक है ना। नीचे हमको सिर्फ नंबर रहना चाहिए, ठीक है ना, कोई भी हमको नीचे में रूट नहीं रहना चाहिए। तो हम यहाँ पर अब ये सीखेंगे कि इसको हम रूट को हटाएंगे कैसे। तो देखिए सेम नंबर, ये जो नंबर यहाँ पर दिया हुआ है root five plus root two, तो इसको हम इससे डिवाइड करेंगे, ठीक है, root five minus root two और root five minus root two, इसके इससे मतलब root five minus root two root five minus root two से हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, इसको बोलते हैं रेशनलाइजेशन। अब देखिए यहाँ पर रूट फाइव और रूट टू था, इसको हम रूट फाइव और रूट टू लिखे, बट जो साइन है ना, ये साइन यहाँ पर पॉजिटिव था, ये साइन यहाँ पर हम लोग यहाँ पर नेगेटिव लिख के बस ऊपर नीचे दोनों तरफ लिख के हम लोग इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसलिए मल्टीप्लाई करते हैं ताकि जो नीचे का टर्म है इसमें से रूट हट जाए, ठीक है ना। यहाँ पर आप कुछ और नंबर नहीं लिख सकते, जो नंबर यहाँ पर आपको दिया हुआ यही नंबर लिखना है, बस आपको जो साइन है उसको चेंज कर देना है। अगर यहाँ पर पॉजिटिव है तो नेगेटिव कर दीजिए, अगर यहाँ पर आपको नेगेटिव मिलता है तो आपको यहाँ पर पॉजिटिव कर देना है। ओके, अभी देखिए क्या होता है।
तो देखिए यहाँ पर क्या करता है, हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखिए मल्टीप्लाई किस तरह होगा, थ्री रूट सेवन को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, फिर थ्री रूट सेवन को हम लोग इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो देखिए थ्री और थ्री तो मल्टीप्लाई होगा नहीं, सिर्फ रूट वाला पार्ट ही मल्टीप्लाई होगा। तो root seven into root five कितना होगा, रूट थर्टी फाइव हो जाएगा। Okay, minus three root seven into root two, तो three root root seven into root two कितना हो जाएगा, रूट फोर्टीन हो जाएगा। ओके, और नीचे में देखिए, नीचे में ये, ये किस फॉर्म में है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये root five plus root two है और root five minus root two है। तो ये आप देख सकते हैं ये आपको ए प्लस बी और ए माइनस बी फॉर्म में, ठीक है ना। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी को अगर आप इंटू करिएगा तो यहाँ पर आपका आता है A square minus B square, ये एक फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। ए प्लस बी और ए माइनस बी का एक फॉर्मूला होता है क्या, A square minus B square होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ए प्लस बी और ए माइनस बी फॉर्म है, तो इसको भी हम लोग लिख सकते हैं रूट फाइव का square, okay, minus root two का स्क्वायर, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से हम लोग कॉमन लेते हैं, ठीक है ना। रूट यहाँ पर लिखा है three root thirty five minus three root fourteen, तो यहाँ से हम लोग अभी कॉमन लेते हैं। क्या कॉमन लेंगे, यहाँ से हम लोग थ्री रूट सेवन को हम लोग कॉमन ले लें, या फिर हम लोग यहाँ पर थ्री को कॉमन लेते हैं सिर्फ, ठीक है ना। क्योंकि रूट सेवन लेंगे तो वो कैंसिल होगा नहीं, फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पर सिर्फ थ्री को कॉमन लेते हैं। कॉमन लेने से क्या आ जाएगा, रूट थर्टी फाइव हो जाएगा यहाँ पर, ओके, और यहाँ पर आपका हो जाएगा रूट फोर्टीन, ठीक है ना। नीचे में देखिए, नीचे में आपका रूट फाइव का स्क्वायर कितना होता है, फाइव होता है, माइनस रूट टू का स्क्वायर कितना होता है, टू होता है, ठीक है। अभी देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, थ्री यहाँ पर एज it is लिखेंगे, root thirty five minus root fourteen, okay, नीचे में फाइव माइनस टू आपका हो जाएगा थ्री, ये थ्री से ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके। कैंसिल करने के बाद आपका यहाँ पर आंसर क्या आता है, root thirty five minus root fourteen. अभी देखिए, अभी ये जो आपका है ना, ये आपका ये फर्स्ट पार्ट का सिर्फ सॉल्यूशन हुआ है, ये सिर्फ आपका फर्स्ट पार्ट का सॉल्व हुआ है। अभी इसी तरह हम सेकंड पार्ट करते हैं, फिर इसी तरह हम थर्ड पार्ट को सॉल्व करते हैं।
सो अब स्टूडेंट हम लोग यहाँ पर सेकंड पार्ट को सॉल्व करते हैं। जिस तरह दोस्तों हमने फर्स्ट पार्ट में सॉल्व किया था उस तरह हम सेकंड पार्ट में भी सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर भी नीचे में root two plus root seven है, तो यहाँ पर हम लोग root two minus root seven से बोथ साइड मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। मतलब ऊपर नीचे दोनों तरफ हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, root two minus root seven से दोनों तरफ, ऊपर भी और नीचे भी, ऊपर भी नीचे दोनों तरफ हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, root two minus root seven से। ओके, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे five, five root ten, okay, और फाइव रूट फाइव यदि हम सेवन से करेंगे रूट सेवन से, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा five root thirty five ओके, नीचे में आप देख सकते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी फॉर्म में, तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, रूट टू का स्क्वायर माइनस रूट सेवन का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए अब ये क्या हो जाएगा, अब इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग फाइव को कॉमन ले सकते हैं, ठीक है ना। फाइव को कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, रूट टेन आएगा, root ten minus root thirty five हो जाएगा। ओके, नीचे में क्या है, नीचे में देखिए रूट टू का स्क्वायर कितना होता है, रूट टू का स्क्वायर टू होता है, माइनस सेवन का स्क्वायर कितना होता है, सेवन का स्क्वायर आपका सेवन होता है, ठीक है। अब देखिए फाइव है यहाँ पर, okay, root ten minus root thirty five, ठीक है। सेवन में से टू जाए कितना आएगा, माइनस फाइव आएगा, ठीक है। माइनस फाइव फिर ये फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो ये माइनस को जब आप इसमें मल्टीप्लाई करिएगा तो ये कितना हो जाएगा, root thirty five minus root ten हो जाएगा। ओके, ये आपका आ जाएगा root thirty five minus root ten आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पर, ये माइनस को मल्टीप्लाई करने पर root thirty five minus root ten हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमने सेकंड पार्ट निकाला। इसी तरह से अभी हम थर्ड पार्ट को निकालते हैं। ओके, तो थर्ड पार्ट है हमारा friend two root two upon root seven, okay, root seven plus root five, ठीक है। इसे भी हम उसी तरह रेशनलाइज करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, root seven plus root five है, तो यहाँ पर हम लोग root seven minus root five से मल्टीप्लाई करते हैं ऊपर नीचे, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम इसको इंटू करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा two root fourteen minus two root ten. Okay, यहाँ पर नीचे में आपका ए प्लस बी और ए माइनस बी फॉर्म में, तो इसको हम लिख सकते हैं रूट सेवन का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर। ओके, अभी देखिए यहाँ से हम लोग टू कॉमन लेंगे, टू कॉमन लेने से कितना हो जाएगा, रूट फोर्टीन हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर आपका नीचे में क्या हो जाएगा, नीचे आपका माइनस रूट टेन हो जाएगा। ओके, सो स्टूडेंट नीचे में हमारा हो जाएगा, नीचे में देखिए ए प्लस इस रूट सेवन का स्क्वायर हमने किया तो कितना आ जाएगा, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन आता है और माइनस रूट फाइव का स्क्वायर आपका फाइव आ जाएगा। ओके, अभी देखिए यहाँ से जब हम लोग टू को कॉमन ले लिए तो मेरे कितना, ये मेरा है रूट चौदह माइनस रूट दस है। नीचे में आप देख सकते हैं सेवन माइनस फाइव टू आता है, ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा root fourteen minus root ten. Okay, ये आपका आ गया थर्ड पार्ट का। अभी आप देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन में आपको बोला गया था कि फर्स्ट पार्ट इसको हमने इसको लेट किया था, सेकंड पार्ट हमने इसको लेट किया था, थर्ड पार्ट हमने इसको लिया था, ठीक है ना। तो first part minus second part था, उसके बाद प्लस थर्ड पार्ट था, ठीक है ना। तो जो हमारा जो आंसर निकला, जो हमारा जो आंसर निकला है दोस्तों, सो स्टूडेंट जिस तरह क्वेश्चन लिखा हुआ है first part minus second part plus third part, इसी फॉर्म में जो हमने फर्स्ट पार्ट कैसे सॉल्व किया था कितना है, root thirty five minus root fourteen है। तो इसको यहाँ पर हम लिखेंगे, फिर ब्रैकेट में, ब्रैकेट में इसको लिखेंगे, फिर माइनस का साइन देंगे, क्योंकि यहाँ पर माइनस का साइन है इसलिए बीच में फिर माइनस का साइन देंगे। ओके, देखिए हम लोग इसको किस तरह लिखते हैं, आप इतना भी ध्यान में रखिए, फर्स्ट पार्ट है उसके बाद सेकंड पार्ट पे, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट के बीच में माइनस है, फिर उसके बाद प्लस है। ओके, देखिए हम नीचे इसको लिख रहे हैं। तो देखिए student first part
Minus second part, okay, minus second part plus third part, okay, plus third part. अभी देखिए फर्स्ट पार्ट हमारा क्या था, फर्स्ट पार्ट था हमारा root thirty five minus root fourteen, okay, minus second part हमारा क्या था, सेकंड पार्ट हमारा आंसर आया था root thirty five minus root ten, okay, plus third part का हमारा आंसर कितना है, थर्ड पार्ट आंसर आप देख सकते हैं रूट चौदह माइनस रूट दस था, ओके। अभी हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते ही हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए रूट थर्टी फाइव यहाँ पर होगा माइनस रूट चौदह, ये माइनस को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा माइनस रूट थर्टी फाइव, ये माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस रूट टेन हो जाएगा, यहाँ पर प्लस रूट चौदह और माइनस रूट टेन होगा, ठीक है। अभी आप देखिएगा ये माइनस रूट थर्टी फाइव ये plus root thirty five cancel हो जाएगा, ये माइनस रूट चौदह ये प्लस रूट चौदह कैंसिल, और ये माइनस रूट टेन और ये प्लस रूट टेन भी कैंसिल, यानी कि आपका इसका आंसर जो है वो जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका हो गया इस सम्स का आंसर, इसका इसका आंसर सारा का सारा कट जाएगा और आपका वैल्यू आ जाएगा जीरो, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बता दूँ स्टूडेंट, ये जितने भी इस टाइप के जितने भी सम्स होते हैं ना इस तरह के, इसमें मतलब first part second part third part late करके बनाते हैं, इस इस टाइप के सम्स में ना मैक्सिमम सम्स के आंसर जो वो जीरो ही आते हैं, ओके। मैक्सिमम सम, ये नहीं बोलता मैं सारे सम्स के आंसर, मैक्सिमम सम्स के आंसर जो है वो जीरो ही आते हैं, ओके। चलिए हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सम्स की तरफ। स्टूडेंट अभी आप देख सकते हैं ये आपका दो नंबर सम्स, तो ये भी आपको सेम वैसे ही करना है, ये भी आपका फर्स्ट पार्ट है, ये आपका सेकंड पार्ट है, ये आपका थर्ड पार्ट, ठीक है ना। तो इसको भी चलिए हम वैसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फर्स्ट पार्ट, ओके। तो देखिए फर्स्ट पार्ट को हम लोग किस किससे लिखते हैं, root five upon root three plus root two. इसको भी हम रेशनलाइज करेंगे, जो नंबर दिया वो उसको हम एज it is लिखते हैं रूट थ्री, बस जो साइन है साइन को हम लोग नेगेटिव करते हैं, यदि पॉजिटिव है तो नेगेटिव लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, ओके। नीचे में आपका हो जाएगा root three minus root two, ठीक है। अभी इसको इंटू करने से हमारा कितना आता है, देखिए root five into root three आपका हो जाएगा रूट पंद्रह minus root five into root two कितना हो जाएगा, रूट दस हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपको नीचे में ए प्लस बी और ए माइनस बी फॉर्म में है, तो इसको हम लोग फॉर्मूला पर लगा लेंगे, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ओके। अभी देखिए यहाँ क्या होता है, root fifteen minus root ten, okay. नीचे में देखो दोस्तों रूट थ्री का स्क्वायर लिखा है और रूट टू का स्क्वायर लिखा है, ठीक है। तो रूट थ्री का स्क्वायर कितना होता है, रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री होता है और टू का स्क्वायर आपका टू हो जाता है, ठीक है ना। क्योंकि आपको यहाँ पर रूट दिया है, रूट इसलिए यहाँ पर हट जाता है, ठीक है ना। यदि सिर्फ टू रहता है, टू का स्क्वायर आपका फोर होता है यदि, लेकिन यहाँ पर आपको रूट टू दिया है इसलिए सिर्फ आपका वैल्यू जो है वो टू आ रहा है, ठीक है। तो रूट टू यहाँ पर फिफ्टीन हो जाएगा, root fifteen minus root ten और थ्री में से टू जाएगा तो वन आता है, ठीक है। तो इसका आंसर कितना निकल के आ गया, इसका आंसर निकल आएगा root fifteen minus root ten, ठीक है। अब इसी तरह से हम सेकंड पार्ट को सॉल्व करते हैं, ओके।
सेकंड पार्ट। अभी देखिए यहाँ पर सेकंड पार्ट में क्या दिया है, three root three upon root two plus root five, ठीक है ना। इसको भी हम रेशनलाइज करेंगे, वैल्यू सेम लिखेंगे रूट टू, बट जो साइन है उसको चेंज कर देंगे, root two minus root five हो जाएगा यहाँ पर, root two minus root five, ठीक है। यहाँ पर इंटू करने का मेरा वैल्यू हो जाएगा three root six minus three root fifteen, okay. यहाँ पर आपको दिया ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो यहाँ पर सिंपली हम लोग फिर फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे A square minus B square का, ओके। फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद देखिए हमारा क्या आता है, थ्री को कॉमन ले लेंगे यहाँ पर, थ्री को कॉमन लेने से क्या होता है, रूट सिक्स हो जाएगा यहाँ पर, okay, root six minus root fifteen, और नीचे में टू का स्क्वायर है और माइनस रूट टू का स्क्वायर है माइनस रूट फाइव का स्क्वायर है, तो रूट टू का स्क्वायर मैंने अभी आपको बताया टू होता है, और माइनस रूट फाइव का स्क्वायर भी आपको फाइव होता है, ठीक है ना। अभी देखिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं three root six, three root six, यहाँ पर root six minus root fifteen हो जाएगा ब्रैकेट के अंदर में, क्योंकि हमने थ्री को कॉमन लिया है। और देखिए पाँच में से दो जाएगा तो कितना यहाँ पर तीन हो जाएगा, माइनस थ्री, ये थ्री ये थ्री कैंसिल। अभी आप यदि इसको मल्टीप्लाई करिएगा माइनस के साइन के साथ तो आपको कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा दोस्तों माइनस, सॉरी इसको हम इस तरह लिखते हैं root fifteen minus root six, ठीक है ना। क्योंकि माइनस इंटू करिएगा तो जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा और जो माइनस है वो आपका प्लस हो गया। तो यहाँ पर हमारा वैल्यू कितना आ गया सेकंड पार्ट का, सेकंड पार्ट का वैल्यू आ गया है रूट पंद्रह माइनस रूट सिक्स, ठीक है ना। फर्स्ट पार्ट का वैल्यू कितना था, रूट पंद्रह माइनस रूट टेन था, ओके। ये मेरा फर्स्ट पार्ट का था रूट पंद्रह माइनस रूट टेन, और सेकंड पार्ट का वैल्यू कितना निकल के आया रूट पंद्रह माइनस रूट सिक्स, ठीक है। अब इसी तरीके से हम थर्ड पार्ट को सॉल्व करते हैं, यानी कि देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं थर्ड पार्ट को, third part, okay. Third part मेरा क्या है, थर्ड पार्ट है मेरा two root two upon root three plus root five, okay. इसको भी रेशनलाइज करने के लिए हम सेम यहाँ पर वैल्यू लिखते हैं root three minus root five upon नीचे में root three minus root five, ठीक है। इसको इंटू करने से देखिए क्या आता है, इंटू करने इंटू करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा two root six minus two root ten, okay. नीचे में क्या होता है, नीचे में भी A plus B A minus B form है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर, ठीक है ना। अभी देखिए इसको सॉल्व करने से क्या होता है, इसको सॉल्व मैं यहाँ पर लिखता हूँ टू को यहाँ पर हम लोग कॉमन ले लेंगे, ठीक है ना। टू को कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए root six minus root ten, ठीक है। नीचे में आपको दिया है रूट थ्री का स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री होता है, माइनस रूट फाइव का स्क्वायर अभी आपका फाइव होता है, ठीक है ना। अभी देखिए अभी यहाँ पर हम लिखेंगे two root six minus root ten, ये पाँच में से तीन जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा। यहाँ पे ये दो दो कैंसिल, यहाँ पर आपका जो माइनस का साइन है इसमें इंटू करेंगे, ठीक है। तो इंटू करने से कितना हो जाएगा, देखिए इंटू करने से आपका वैल्यू आ जाएगा
Root ten minus root six, ठीक है। तो ये आपका वैल्यू आ गया थर्ड पार्ट का, ठीक है ना। तो अब देखिए जिस हम लोग क्वेश्चन में गिवन था, क्वेश्चन में क्या गिवन है, देखिए ये आपका फर्स्ट पार्ट है, ये आपका सेकंड पार्ट है, ये आपका थर्ड पार्ट है। फर्स्ट और सेकंड के बीच में माइनस का साइन है, उसके बाद आपका पॉजिटिव का साइन है। तो ठीक इसी तरह यहाँ पर फॉर्मूला में बैठाते हैं, जिस तरह यहाँ पर आपको लिखा हुआ है फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट, उसी तरह हम यहाँ पर फर्स्ट पार्ट का आंसर को, सेकंड पार्ट का आंसर को, थर्ड पार्ट का आंसर को उसी तरह से बैठाते हैं, ठीक है ना। तो देखिए क्या होता है, अभी देखिए first part minus second part plus third part, ठीक है ना। अब देखिए फर्स्ट पार्ट मेरा क्या है, फर्स्ट पार्ट मेरा आया है रूट पंद्रह माइनस रूट दस, ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं, माइनस सेकंड पार्ट मेरा कितना, सेकंड पार्ट है दोस्तों मेरा रूट पंद्रह minus root six, okay, plus में थर्ड पार्ट है, सॉरी थर्ड पार्ट है मेरा root ten minus root six, ठीक है ना। अभी देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं, मेरा कितना है रूट पंद्रह माइनस रूट दस है, ये माइनस इसमें इंटू होगा तो कितना हो जाएगा, माइनस रूट पंद्रह हो जाएगा, और यहाँ पर प्लस रूट सिक्स हो जाएगा, plus root ten minus root six, ठीक है। अभी देखिए माइनस रूट सिक्स, ये प्लस रूट सिक्स कैंसिल हो जाएगा, ओके। ये आपका प्लस रूट पंद्रह, ये माइनस रूट पंद्रह भी कैंसिल, ये प्लस रूट टेन और ये माइनस रूट टेन भी कैंसिल, ओके। तो इसका ये वैल्यू आपका क्या आएगा, जीरो आ गया इसका आंसर, ठीक है ना। मैंने जैसे आपको बताया था कि दोस्तों जो भी इस टाइप के जितने भी सम्स होते हैं, मतलब मैक्सिमम सम्स जो भी इस टाइप के जो आते हैं, इसका आंसर जो आपका जीरो ही आता है। इसका मतलब ये नहीं कि सारे सम्स इस तरह का वो जीरो है, ठीक है ना। चलिए तो ये सम्स का आपका आंसर आ गया जीरो। अब मैं आपको बताऊँ दोस्तों, मैं आपको जितने भी सम्स मैं आज आपको इस वीडियो में कराऊंगा, इन सारे वीडियो, इन सारे सम्स का आपको ना एक पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएगा, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर आपको लिखा होगा पीडीएफ नोट्स, ठीक है ना। चलिए बढ़ते अपने तीन नंबर क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट ये है आपका तीन नंबर क्वेश्चन। तो ये दोस्तों पिछले फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर सम्स की तरह ये भी दोस्तों ये तीन नंबर क्वेश्चन काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। जिस तरह हमने एक नंबर क्वेश्चन का, दो नंबर क्वेश्चन का, ठीक उसी तरह इसे भी करना है। तो दोस्तों मैं आपको ये जो क्वेश्चन है, मैं आपको क्वेश्चन आपको होमवर्क देता हूँ, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करिएगा। अगर तब भी अगर आपसे नहीं हो पाता ये क्वेश्चन, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको हमारे चैनल का टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए और वहाँ पर आप हमें कोई भी क्वेश्चन, यही क्वेश्चन नहीं, कोई भी क्वेश्चन का आप हमें किसी भी सब्जेक्ट का, किसी भी टॉपिक में आपको कुछ भी दिक्कत आता है, वहाँ से हमें यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप में आप पूछ सकते हैं, ओके। वहाँ पर आपको सारा का सारा जो आपको डाउट है उसका हम लोग क्लेरिफाई करने का कोशिश करेंगे, ओके। चलिए ये क्वेश्चन को आप लोग खुद से करेगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट ये आपका पाँचवा नंबर प्रश्न। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर आपको दिया हुआ x equal to root seven plus root three, नीचे में आपको दिया root seven minus root three, और यहाँ पर आपको एक्स इंटू वाई यानी एक्स वाई का वैल्यू आपको दिया है वन, तो बोला हो तो प्रमाणित करे कि x square plus x y plus y square upon x square minus x y plus y square equal to बारह बटा ग्यारह हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपल से पहले देखिए क्या करते हैं, यहाँ पर जो हम एक्स का वैल्यू दिया है ना, पहले हम इसको रेशनलाइज करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको दिया है रूट सेवन plus root three, नीचे आपको क्या दिया, नीचे आपको दिया root seven minus root three दिया है। तो इसको हम रेशनलाइज करते हैं क्योंकि हम जानते हैं करने चैप्टर में नीचे में रूट नहीं रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे root seven plus root three upon root seven plus root three, ठीक है। अब इसको हम रेशनलाइज करते हैं क्या हो जाएगा, देखिए root seven plus root three root seven plus root three, ये आपका ए प्लस बी और ए प्लस बी लिखा, तो इसको हम इंटू करेंगे मेरा हो जाएगा root seven plus root three का होल स्क्वायर। ओके, नीचे में आपका ये ए माइनस बी और ए प्लस बी फॉर्म में, तो ये आपका हो जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर A plus B A minus B form में दिया तो आप जानते हैं फॉर्मूला होता है A square minus B square. Okay, अब देखिए अब हम क्या करते हैं, इसको हम लिखते हैं, इसको एज इट इज से हम लिखे रहने देते हैं, ठीक है ना। Root seven plus root three का होल स्क्वायर, नीचे में क्या हो जाएगा, नीचे आपका हो जाएगा सात माइनस तीन, देखिए यहाँ पर आ जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर सेवन और थ्री का स्क्वायर आपका आ जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर आपका आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा root seven plus root three का होल स्क्वायर अपॉन सात माइनस तीन कितना होता है, सात माइनस तीन आपका हो जाएगा यहाँ पर चार। ओके, तो ये आपका आया अभी कि ये आपका एक्स का वैल्यू आया, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर x square plus x y इसका हमको यहाँ पर value twelve by eleven proof करके दिखाना है। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं अभी हमने किसका वैल्यू में एक्स का वैल्यू निकाला है, ठीक है ना। सेम इसी तरह वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए इसके हिसाब से, इसके हिसाब से एक्स और वाई, एक्स और वाई का वैल्यू कितना वन है, तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, वाई का वैल्यू आपका हो जाएगा, वाई का हो जाएगा आपका वन बाई एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी हमने यहाँ पर एक्स का वैल्यू भी निकाला है। ओके, तो चलिए यही वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हो जाएगा रूट सेवन, या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं, जो यहाँ पर जो एक्स का वैल्यू इसको भी हम पुट कर लेते हैं, इसको भी पुट करेंगे तो मेरा काम बन जाएगा। तो हम इसको ना पुट करें बजाय हम इसी को पुट करते हैं, ठीक है ना। ये जो वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है root seven plus root three वाला, इसको पुट करके हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये पुट करेंगे तो मेरा हो जाएगा यहाँ पर root seven plus root three और ऊपर आपका हो जाएगा root seven minus root three. देखिए हम इसे पुट कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसे हमने इसलिए पुट किया, इस ऊपर वाले वैल्यू को, इस वैल्यू को हमने इसलिए पुट किया ताकि इसको पुट करने से हमें यहाँ पर सॉल्व करने में तो जो कि काफ़ी आसान हो जाएगा, ठीक है ना। अभी इसे हम वापस से रेशनलाइज कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा root seven minus root three, यहाँ पर हो जाएगा root seven minus root three. Okay, ये आपका हो जाएगा root seven minus root three का होल स्क्वायर। ओके, नीचे में आपका है A plus B A minus B form में, तो इसको हम लिख लेंगे रूट सेवन का whole square minus root three का होल स्क्वायर। ओके, अब देखिए क्या होता है,
अब हम इसे लिख लेंगे इसी तरह root seven minus root three का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर सेवन का स्क्वायर कितना होता है, सेवन का स्क्वायर सेवन हो जाएगा माइनस थ्री, ओके। तो यहाँ पर आपका वैल्यू कितना निकल गया, यहाँ पर आपका वैल्यू निकल के आ जाएगा root seven minus root three का होल स्क्वायर अपॉन फोर आया, ठीक है ना। तो ये आपका आ गया वाई का वैल्यू और ये वाला था आपका एक्स का वैल्यू, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में आपको एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ है, एक्स वाई का वैल्यू कितना दिया, एक्स वाई का वैल्यू आपको वन दिया हुआ है, ठीक है। और बोला है हमें इसका वैल्यू ट्वेल्व बाई इलेवन लेकर आना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम x प्लस वाई करते हैं, ठीक है ना। देखिए अगर हम यहाँ पर हम x प्लस वाई करते हैं तो कितना हो जाएगा, x का वैल्यू है, देखिए x का वैल्यू है root seven plus root three का whole square upon four, okay. Root seven plus root three का होल स्क्वायर अपॉन फोर है, और y का वैल्यू कितना, y का वैल्यू है root seven minus root three का whole square upon four, okay. इसको हम ऐड करते हैं तो ऐड करने से देखिए कितना आएगा, ऐड करने से यहाँ पर हो जाएगा seven plus three plus two root twenty one. हमने root seven plus root three को ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में तोड़ा है, प्लस अब हम इसको तोड़ते हैं तो ये भी आपका हो जाएगा सेवन प्लस थ्री और minus two root twenty one, okay. तो यहाँ पर आपका ये minus two root twenty one plus two root twenty one twenty one cut जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका हो जाएगा सात तीन दस और ये सात तीन दस, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन फोर, तो ये आपका कैंसिल होगा कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। यानी कि फ्रेंड एक्स प्लस वाई का जो मान है ये आपका फाइव आ गया, ठीक है। एक्स प्लस वाई का जो मान है वो कितना वो आपका फाइव आ गया। इसी तरह हम एक्स माइनस वाई निकालते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा root seven plus root three का whole square upon four, okay, minus root seven minus root three का होल स्क्वायर अपॉन फोर, ठीक है। अभी इसको हम सॉल्व करते हैं, यहाँ हम फोर मेरा एलसीएम आ गया, यहाँ पर हो जाएगा आपका, यहाँ पर भी सेम उसी तरह सात प्लस तीन दस plus two root twenty one, okay. यहाँ पर आप माइनस का साइन देकर यहाँ पर आपको हो जाएगा minus seven minus three plus two root twenty one. हमने दोनों को ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्म में तोड़ा, ये माइनस सेवन ये माइनस थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा फोर रूट ट्वेंटी वन, ठीक है। और ये यहाँ पर हो जाएगा फोर, ये फोर से ये फोर कैंसिल, यहाँ पर आपका आ गया कितना, यहाँ पर आपका आ गया रूट ट्वेंटी वन, ठीक है ना। यानी कि x माइनस वाई का वैल्यू कितना आ गया रूट ट्वेंटी वन और x प्लस वाई का वैल्यू कितना आ गया फाइव आ गया, ठीक है। तो अभी आप एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पर आपको क्या गिवन है, यहाँ पर आपको गिवन है x square plus x y plus y square, नीचे में x square minus x y plus y square, ठीक है ना।
तो देखिए मैं यहाँ पे आपको एक मिनट बता रहा हूँ। सो देखिए स्टूडेंट, हम यहाँ पर लिखते हैं x square plus x y plus y square, okay, upon x square minus x y plus y square. अभी देखिए अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे plus x y minus x y, okay. ये plus x y minus x y का कोई मतलब नहीं है, बस हमें इसलिए लिए ताकि हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें, ओके। अभी देखिए, अभी इसको हम ये लिख सकते हैं, देखिए x square plus y square और ये एक्स वाई और ये एक्स वाई को हम जोड़ के लिख देंगे टू एक्स वाई, ठीक है ना। ये कितना हो जाएगा x square plus two x y, two x y plus y square minus x y, okay. ये माइनस एक्स वाई को हम लोग इस तरह लिख दिए। यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर ये स्क्वायर और ये माइनस एक्स वाई ये माइनस एक्स वाई को हम लोग ऐड कर देंगे, ठीक है। ये कितना हो जाएगा x square minus two x y plus y square plus x y, okay. इसको देखिए, इसको क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे a square plus two a b plus b square का फॉर्म में। इसको हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई का whole square minus x y, नीचे में क्या होगा, नीचे में इस तरह आपका एक्स माइनस वाई का whole square plus x y हो जाएगा, ओके। अभी देखिए एक्स प्लस वाई का हमने यहाँ पर वैल्यू निकाला था, ठीक है ना, आप देख सकते हैं। देखिए एक्स प्लस वाई का हमने यहाँ पर वैल्यू कितना निकाला था, हमारा वैल्यू आया था पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर हम वैल्यू बैठा देते हैं, एक्स प्लस वाई का कितना वैल्यू है, पाँच है, तो पाँच का स्क्वायर, और एक्स वाई का वैल्यू आपका क्वेश्चन में गिवन है वन, ठीक है ना। और एक्स माइनस वाई का हमने यहाँ पर वैल्यू निकाला था, आप देख सकते हैं ये आपका रूट इक्कीस था, ठीक है ना, रूट इक्कीस था वैल्यू एक्स माइनस वाई का। तो यहाँ पर हम लोग एक्स माइनस वाई का वैल्यू भी लिख देते हैं, root twenty one, root twenty one का स्क्वायर प्लस वन, तो ये कितना हो जाएगा, देखिए फाइव का स्क्वायर होता है twenty five minus one, root इक्कीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा इक्कीस प्लस वन, ठीक है। ये आपका हो जाएगा स्टूडेंट पच्चीस में से एक जाएगा चौबीस अपॉन इक्कीस प्लस एक कितना होता है आपका हो जाएगा बाईस। इसको हम टू से कैंसिल करते हैं, ये आपका हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन इलेवन, ठीक है ना। अभी आप देखिए ये हमारे कितना आ गया, twelve plus twelve by eleven आ गया। हमें प्रूफ करना था, प्रूफ भी हमें इसको सॉल्व करके यहाँ पर ट्वेल्व बाई इलेवन लेकर आना था, जो कि हमने इसको यहाँ पर सॉल्व करके ट्वेल्व बाई इलेवन लेकर आ गए, जो कि मेरा ये हम यहाँ पर लिख सकते हैं ये मेरा प्रूफ हो गया है, ओके। तो ये क्वेश्चन काफ़ी थोड़ा बड़ा था, इसलिए हमें थोड़ा एक अलग से सीट लेना पड़ा, ठीक है। चलिए आपको ये सब क्वेश्चन करना, जितना ही मैं आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ सारा का आपको पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाए, ओके। चलिए हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट ये आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन है, आपको दिया if x equal to root three plus root two upon root three minus root two and x y equal to one, then find the value of three x square minus five x y plus three y square. Okay, तो देखिए हम लोग क्या रहे हैं क्या, यहाँ पर हम लोग पहले एक्स को जो है यहाँ पर नीचे में रूट है, पहले हम लोग नीचे में जो रूट है इसको हम एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या होगा यहाँ पर x equal to
Root three plus root two upon root three minus root two दिया हुआ है। इसको हम यहाँ पर अभी रेशनलाइज करेंगे तो ये आपका हो जाएगा root three plus root two upon root three plus root two. Plus कहाँ से आ रहा है आपको पता होगा, ये नेगेटिव तो हम यहाँ पर पॉजिटिव से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ओके, ये आपका हो जाएगा three root three plus root two, root three plus root two into होने से आपका हो जाएगा root three plus root two का होल स्क्वायर। ओके, नीचे आपका हो जाएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्म में हम लिखेंगे रूट थ्री का whole square minus root two का होल स्क्वायर। ओके, अभी देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम इसको लिख लेंगे root three plus root two का होल स्क्वायर, नीचे में आपका हो जाएगा थ्री माइनस टू। देखिए यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा, रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री हो जाएगा और ये माइनस टू रूट टू का स्क्वायर कितना होगा, रूट टू का स्क्वायर आपका माइनस टू हो जाएगा, ठीक है ना। ये तीन में से दो जाएगा तो एक आएगा, तो यानी कि आपका एक्स का वैल्यू कितना आ गया, एक्स, एक्स का वैल्यू आपका आ गया root three plus root two का होल स्क्वायर, ठीक है। ये आपका आ गया एक्स का वैल्यू। अब इसी तरह दोस्तों हमको वाई का वैल्यू निकालना है, ठीक है ना। मैं आपको बता दूं वाई का जो वैल्यू आएगा, देखिए इस इक्वेशन के हिसाब से, ये जो ये जो इक्वेशन यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है x y equal to one, तो इसके हिसाब से क्या हो जाएगा y equal to one by x. Okay, क्या ये पॉसिबल है? जी एकदम पॉसिबल है। यहाँ पर जो एक्स इंटू में इसको हम डिवाइड में कर देंगे तो ये हो जाएगा y equal to one by x. अब देखिए यहाँ पर हम एक्स का वैल्यू बैठाते हैं। एक्स का वैल्यू क्या था, एक्स का वैल्यू ये वाला था, एक्स का वैल्यू आप बोलेगा ये भी तो एक्स का वैल्यू है, पर इसको भी हम नहीं बैठाएंगे, अभी हम इसको बैठाएंगे ताकि हम सवाल को सॉल्व कर ले अच्छे तरीके से, ठीक है ना। तो एक्स का वैल्यू था यहाँ पर root three plus root two, okay, नीचे में है आपका root three minus root two, okay. तो ये इस ये जो ये जो root three minus root two ये यहाँ पर ऊपर में आ जाएगा, ओके। तो ये इस तरह फॉर्म में हो जाएगा root three minus root two upon root three plus root two, ठीक है। ये मेरा y है। अब इसको हम अभी सॉल्व करते हैं तो ये कितना होगा देखिए, ये आपका हो जा रहा है root three minus root two upon y equal to, यहाँ पर लिख लेते हैं root three plus root two into root three minus root two upon root three minus root two, ये आपका हो जाएगा root three minus root two का होल स्क्वायर, ओके। नीचे आपका a plus b minus b form में, तो यहाँ पर आपका रूट थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा और माइनस रूट टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपको y का वैल्यू यहाँ से आपको मिल मिल जाएगा root three minus root two का whole square, okay. So student हमने यहाँ पर x का वैल्यू निकाल लिया और y का वैल्यू निकाल लिया। अब यहाँ से हम निकालते हैं x plus y, okay, x plus y निकालते हैं। तो x plus y निकालेंगे तो क्या होगा, देखिए x का वैल्यू है यहाँ पर आपका root three plus root two का होल स्क्वायर है, प्लस y का वैल्यू कितना है root three minus root two का होल स्क्वायर है, ठीक है ना। अभी देखिए हमने यहाँ पर क्या करते हैं, इसको हम सॉल्व करेंगे, इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्म में तोड़ेंगे तो ये आपका हो जाएगा five plus two root six plus यहाँ पर आपका हो जाएगा
Five minus two root six, okay. तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा एक्स वाई का वैल्यू कितना आ गया, एक्स वाई का वैल्यू आपका दस आ गया, यानी कि एक्स प्लस वाई का वैल्यू वो कितना है, वो आपका दस है, ठीक है। अगर इसी तरह आप एक्स माइनस वाई का वैल्यू निकालिएगा तो आपका आ जाएगा फोर रूट सिक्स, ठीक है ना। एक्स माइनस वाई का वैल्यू कितना है, एक्स माइनस वाई का वैल्यू आपका आ जाएगा four root six. X Y का कितना है, एक्स प्लस वाई का आपका आ गया टेन, और एक्स माइनस वाई कितना आ जाएगा, एक्स माइनस वाई का आपका आ जाएगा फोर रूट सिक्स। सो इसमें आपको यहाँ पर three x square minus five x y plus three y square का आपको वैल्यू फाइंड करना था, ओके। तो यहाँ पर हम लिखते हैं पहले, देखिए थ्री, यहाँ पर देखिए three x square minus five x y plus three y square, ठीक है ना। अब यहाँ पर हम लोग अपने से प्लस एक्स वाई करते हैं और माइनस एक्स वाई करते हैं, जिसे हमने पिछले सम्स में किया था, ओके। ये करने से क्या फ़ायदा है, देखिए यहाँ पर आपको हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ये माइनस फाइव एक्स वाई और ये माइनस एक्स वाई आपका हो जाएगा minus six x y plus three y square plus x y, okay. अभी देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा ना, नेक्स्ट स्टेप में हम लोग यहाँ से दोस्तों थ्री को कॉमन लेते हैं, कितना जाएगा, ये आपका हो जाएगा x square minus two x y plus y square plus x y, ठीक है ना। नेक्स्ट स्टेप में हम इसको लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस वाई का whole square plus x y, okay. अब देखिए क्वेश्चन में हमें एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ था, ठीक ना। यहाँ पर बस आप वैल्यू पुट करते हैं, एक्स माइनस वाई हमने निकाला था वो कितना आया था, एक्स माइनस वाई का हमने वैल्यू कितना निकाला था फोर रूट सिक्स, ठीक है ना। Three into four root six का whole square plus x y का वैल्यू कितना था, वन था। इसको जब आप सॉल्व करें तो ये आपका आ जाएगा थ्री इंटू फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और रूट सिक्स आपका इंटू सिक्स हो जाएगा, ओके, प्लस वन हो जाएगा। तो ये आप इसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू यहाँ पर आपका हो जाएगा नाइन्टी सिक्स प्लस वन, इसको हम लिख सकते हैं थ्री सिक्स से एटीन ट्वेंटी सेवन और यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी एट, ठीक है ना, प्लस वन। तो ये आपका हो जाएगा टू, टोटल आपका आ जाएगा two eighty nine, two eighty nine आ गया, ठीक है ना। तो ये आपका आ गया दोस्तों पूरा सम्स का सॉल्यूशन। हमारा जो सम्स क्या था, सम्स हमें यहाँ पर दिया गया था, इसका हमको वैल्यू फाइंड करना है। Three x square minus five x y plus three y square का हमें यहाँ पर वैल्यू फाइंड करना। तो हम लोग यहाँ पर अपने से x plus x y minus x y add करके इसका सॉल्यूशन वो फाइंड कर लिए।
सो स्टूडेंट बस आज के लिए इतना ही। इसका ये दोस्तों एक पार्ट टू वीडियो भी आएगा, ये पार्ट वन है। पार्ट टू वीडियो में दोस्तों और भी चार पांच सम्स है जिसको हम और उसमें अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो बस इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।